नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपका हमारे YouTube channel R K education में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाला हैं कि अगर आप जो ssc की वैकेंसी आई है, SSC selection post phase 11 की जो वैकेंसी आई है, उसके लिए अगर आप भाई फार्म अप्लाई कर रहे होंगे तो उसमें जो है आपको पोस्ट जो है सिलेक्ट करने में प्रॉब्लम हो रही होगी कि हम किस पोस्ट के लिए अप्लाई करें जिससे कि हमारा सिलेक्शन जो है आसानी से हो जाए। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि किस प्रकार से आपको जो है पोस्ट कोड जो है सिलेक्ट कर लेना है और उसमें आपको जो है रिक्वायरमेंट क्या है। जैसे आप इंटर पास हैं या हाई स्कूल पास हैं या ग्रेजुएशन है तो उसके अपने लेवल के हिसाब से जो है आप पोस्ट कोड सिलेक्ट कर लेना। तो आपको सर्वप्रथम आना है मोबाइल स्क्रीन में जो है ssc डालकर सर्च करोगे भाई तो फर्स्ट ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो ssc की ऑफिशियल साइट पे पहुंच जाओगे, जहां से आपको फॉर्म अप्लाई करने का करना है। तो यहाँ से आपको फॉर्म अप्लाई करने के लिए यहाँ ssc के ऑफिशियल साइट पे आने के बाद आपको डेस्कटॉप मोड साइट पे अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन कर लेना है, जिससे कि आपको पेज कुछ आसानी से दिखाई दे। तो यहाँ आने के बाद भाई आपको यहाँ लेटेस्ट न्यूज़ अगर आप चेक करना चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं, नहीं तो आप जो है अपना पोस्ट कोड किस प्रकार से आप सेलेक्ट करोगे कि कौन से पोस्ट के लिए हम अप्लाई करें जिससे कि हमारा सिलेक्शन जो है आसानी से हो जाए, क्योंकि बहुत सारे रीजन हैं और बहुत कम वैकेंसी है दोस्त। हर रीजन में बहुत ज़्यादा वैकेंसी नहीं है। आप जिस भी रीजन से आते होंगे आपको किस प्रकार से सिलेक्ट करना है आज की इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा। उसके पहले आप जो है लॉगिन के ऑप्शन पे आना है। आपको जो है आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो रजिस्ट्रेशन कर लेना। उसके बाद अगर आप ssc के वेबसाइट साइट पे आपने अकाउंट बनाया है तो आप रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड फिल करके यहाँ कैप्चा कोड फिल करके जो है यहाँ लॉगिन के बटन पे क्लिक कर देना। लॉगिन के बटन पे क्लिक करने के बाद भाई यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आपकी प्रोफाइल जो है ओपन हो जाएगी। तो आप लॉगिन के बटन पे क्लिक करते ही आपको कुछ इस प्रकार से आपको पेज दिखाई देगा, जहां यहाँ Phase 11 2022 सिलेक्शन पोस्ट यहाँ पर 2023 दोस्त यहाँ पर दिखाई देगा सिलेक्शन पोस्ट Phase 11। उसके बाद यहाँ सिलेक्शन पोस्ट दिखाई देगा 2023। यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन और यहाँ पर आपको पोस्ट डिटेल का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ प्रिंट का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ डाउनलोड ऑफिशियल चलान जो आप पेमेंट कर सकते हो। यहाँ से बहुत सारा ऑप्शन है। अगर अप्लाई करना है तो यहाँ अप्लाई के बटन पे क्लिक कर देना है, नहीं तो हमें जो है पोस्ट डिटेल चेक करना है तो हम पोस्ट डिटेल पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही पोस्ट डिटेल पे आप क्लिक करोगे भाई ना, तो यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से ऑप्शन दिखाई देगा। आप पहले में आप अपना रीजन सेलेक्ट करिए, जिससे कि आपको अपने होम स्टेट में जो है आपका लोकेशन हो, जॉब लोकेशन। उसके बाद यहाँ से आप जो है selection post phase 11 select करके जो है यहाँ सर्च बटन पे क्लिक करके यहाँ से आसानी से आप सर्च बटन पे क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार से आपको जितने भी सीआर रीजन में, सेंटर रीजन में जितनी भी वैकेंसियाँ खाली हैं, जहाँ जहाँ पोस्टिंग होगी यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ से आप स्क्रॉल करते हुए जिस भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल होंगे उसके लिए आप आसानी से अप्लाई कर ले। जैसे आप मैट्रिकुलेशन पास हैं तो यहाँ मल्टीटास्किंग स्टाफ MTS के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पोस्ट कोड सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद व्यू डिटेल पे आपको क्लिक कर देना है। व्यू डिटेल पे क्लिक करने के बाद भाई यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आपको पेज पूरा ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको बताया जाएगा कि इसके लिए पोस्ट कोड ए है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है मैट्रिकुलेशन आप अगर टेंथ पास हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आसानी से इसे अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट कोड यही आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ नीचे स्क्रॉल करते हुए आओगे तो इसमें अगर आपका स्किल टेस्ट मांगा जाएगा तो यहाँ बता दिया जाएगा। और यहाँ ग्रुप सी की पोस्ट है, यहाँ पर भी इसे बता दिया जाएगा। और आपकी जो सैलरी होगी इसमें लेवल वन की आपको सैलरी यहाँ पर पे होगी। उसके बाद यहाँ टेस्ट जो स्किल टेस्ट है इसमें एलिजिबल नहीं है, मतलब आपको स्किल टेस्ट नहीं करना है। और इसमें आपका जॉब लोकेशन भी बता दिया जाएगा कि आप किस रीजन में या कहाँ पर आपका जॉब लोकेशन होगा। तो यहाँ पर सारा कुछ बता दिया जाएगा। कुछ इसी प्रकार जैसे आपको यह पोस्ट अप्लाई नहीं करना है, नेक्स्ट पोस्ट कुछ और सर्च करना चाहते हो तो आसानी से फिर इसे बैक करना है आपको, फिर वही ऑप्शन पे आ जाना है। तो हम यहाँ पर एक बार फिर से बैक करते हैं, उसके बाद उसी ऑप्शन को फिर से ओपन कर देते हैं। तो यहाँ से हमने बैक कर दिया। उसके बाद यहाँ से आप रीजन जो है फिर से सेलेक्ट कर सकते हैं। रीजन सेलेक्ट करने के बाद उसके बाद आपको जो है यहाँ पोस्ट डिटेल पे फिर से यहाँ पर आपको बहुत सारा पोस्ट दिखाई देगा। तो आप रीजन सेलेक्ट कर सकते हैं, जिस भी रीजन से आप आते हैं भाई उसी रीजन को आप सेलेक्ट करके जो है अपने होम स्टेट में, जैसे आप अपने राज्य में ही अपना जो है जॉब लोकेशन चुनना चाहते हैं तो यहाँ से आसानी से उसी पोस्ट के लिए अप्लाई कीजिए जिसमें ज़्यादा वैकेंसी हो। तो यहाँ से आप आसानी से व्यू डिटेल पर फिर से यहाँ जिस जो भी पोस्ट आपको सही दिखे आपको जो है आपकी क्वालिफिकेशन के हिसाब से, तो आपको जो है यहाँ से व्यू डिटेल पे क्लिक करके जो है आप आसानी से जो है अपना जो है पोस्ट कोड सिलेक्ट करके जो है अप्लाई करते हुए, फॉर्म अप्लाई करते वक्त आपको जो है पोस्ट डिटेल में जो है अपना पोस्ट कोड जो है पेस्ट कर देना है यहाँ से कॉपी करके। उसके बाद आप जो है आसानी से अप्लाई कर देना। तो हम एक पोस्ट फिर आपको खोल के दिखाते हैं। यहाँ देखिए दोस्त, यहाँ पर हमने मल्टीटास्किंग स्टाफ जो है बॉय के लिए जो है यहाँ पर है, यहाँ पर हम दिखा रहे हैं। उसके बाद यहाँ आपको बताया गया है सभी कुछ, यहाँ स्किल टेस्ट है। इसके बाद यहाँ आपका जॉब जॉब लोकेशन जो होगा यहाँ बिहार बताया गया है। अगर आप सी आर रीजन से आते हैं तो यहाँ कुछ इस प्रकार से आप सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद फिर से वही आप यहाँ देखोगे, फिर से हम यहाँ जैसे आप हम रीजन सेलेक्ट करके दूसरा रीजन जैसे ई आर रीजन से ईस्ट रीजन से जो है हम सर्च करते हैं। उसके बाद यहाँ Phase 11 आपको सेलेक्ट करना है। आसानी से कुछ इसी प्रकार से आप पोस्ट कोड जो है सेलेक्ट करके आसानी से जिसमें कम ज़्यादा वैकेंसी है उसी पे आप अप्लाई करोगे भाई तो हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा।